हेलो गाई सभीकूर मेरे नमस्कार स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल मायरा ब्लॉक्स पे तो आज का जो टॉपिक है वो है परगतिवाद अच्छा है वाद वीडियो अप्लोडेड हो चुका है तो मैं स्लेपस के हिसाब से यहां चल रही हो परगतिवाद बहुत सारे सेम प्रगतिवाद एक राजनेतिक एवं समाजिक सब्द है प्रगतिवाद क्या है एक राजनेतिक और एक समाजिक सब्द है प्रगतिवाद क्या है याद रखेगा राजनेतिक एवं समाजिक सब्द है प्रगतिवाद का अर्थ है आगे बढ़ना उन्नती प्रगतिवाद का अर्थ है आगे बढ़ना मतब आगे बढ़ना उन्नती करना मतब विकास करना ठीक प्रगतिवाद का जो अर्थ है वो में अर्थ क्या है कि देखे प्रगति का अर्थ होता सिर्फ प्रगति का अर्थ होता उन्नती करना आगे बढ़ना अब प्रगतिवाद का जो अर्थ हो गया वो हो गया हमारा समाज साहित्य और आदि चीजों में से मेरा समाज है साहित्य साह प्रगति वाद च्छाया वाद उतर युग के नवीन का विधारा का एक भाग है। मेरा थोड़ा आवाज आप लोगे इग्णोर कीजिए का प्लीज बहुत तबित खाया में मेरा बहुत सर्दी हो गया इसलिए तो असा गला बैठ जाता है। नितियों में परिवर्तर या सुधार के पच्छधर है। फिर है इतिहासिक दृष्टी से अमरीका में परियोगवाद विस्वी सती के आरम में अपने सिर्ष पर था जब ग्री यूद समाप्त हुआ और बहुत तेजी से उध्योगी करन आरम हुआ। कहा जा रहा है कि अगर इतिहास के तरब से हम देखें पहले जाके बहुत पहले जाके अगर परियोग कर रहे थे। तो यह अमरीका में विस्वी सती के आरम में ही अपने सिर्ष पर था और अमरीका में प्रगतिवाद का पर्चनल हो रहा था लोग इसका फायदा उठा रहे थे। प्रगतिवाद का उससी टैम से सुरुवात हो चुका था जब गिरी यूद समाप्थ हुआ और बहुत तेजी से उध्योगी करन का आरम हुआ। जब जो हम लोगों का अजादी का ये सब का जो लड़ाय जगड़ा हो रहा था दिर दिर वो समाप्त हो रहा था उसके बाद प्रगतिवाद का क्या हुआ तेजी से इसका उप्योग किया गया और उद्योगी करन का आरम हुआ उद्योगी करन मतलब की बरी-बरी फेक्टिरिय या जो पहले बेल गारी ये सबसे जो खेत जोते थे खेती करते थे वो सम्में बदलाव मस्यूनों का परियोग करना ओध्योगी करन को बढ़ाना वो चीज होने लगा प्रगतिवाद के माधियम से अब नेक्स टॉपिक हम लोग देखेंगे प्रगतिवाद का जन मतलब इसका जन में कब हुआ कैसे हुआ वो देखेंगे तो प्रगतिवाद 1936 इसवी से संगठित रूप में हिंदी में प्रगतिवाद का आरम प्रगतिस सिल लेखक संग द्वारा 1936 इसवी में लखनो में आयोजित उस अधिवेशिन से होता है जिसकी अधियच्छता प्रेम चन्द ने की थी मतलब जो प्रगतिवाद का अगर जन में को देखा जाए तो वो संगठित रूप से क्या हुआ था कि हिंदी में प्रगतिवाद का आरम हुआ पहले ठीक है वो क इतने इसवी में याद रखना आपको अगर पुछा जाब प्रगतिवाद का जन में कब हुआ थीक है तो इसवी में अधिवेशिन से होता है जिसके जो एक लखनों में आयोजित रखा गया था प्रोग्राम रखा गया था जिसके अधियाच जो थे वो प्रेम चन्द जी थ सबसे पहले चर्चा की और इसको परियोग में लाने का बात कहा और प्रगतिवाद का वहां से जन में होता है इनमें उन्होंने कहा था सहित का उदेस दबे कुछले हुए वर्ग के मुक्ति का होना चाहिए इनमें उन्होंने कहा था मतलब परेम चन्द ने कहा कि सहित का जो वुक्ति मुक्ति का होना चाहिए उससे लोग मुक्त हो पाए और और परगत्वाद के लिये प्रगती वाद का परियोग किया जाना चाहिए जहां पे लोग्द भैय स आगे बढ़ा रहा है उन लोगों को प्रगतिवाद के माधियम से मदद किया जाना चाहिए उन लोगों को प्रगतिवाद के अंतरगत रखना चाहिए और वहाँ पे विकास का उदगाटन करना चाहिए फिर है 1935 इस्वी में E.M. फोस्टर ने परियोग सीव राइटर्स एसो सीसियन नामक एक संस्था का निव पेरिस में रखी थी इसी की देखा देखी सजाद जहीर और मुलक राज आनन्द ने भारत में 1936 इस्वी में प्रगति सी लेखक संके स्थापना की क्या बलजारक 1935 क्या है यह जो बड़ा सा आप नाम देखी उसको में आप भी यान नहीं कर पाओगे पर आपको करना होगा अगर कर पाओ तो इमे एम फोस्टर ने जो यह थे उन्हीं के देखा देखी जो एक संस्था था पेरिस में जो रखा गया था उसी संस्था को क्या हुआ कि देखा देखी सजजेदार जहीर और मुलक राज कौन हमारे भारतिये थे सजाद जहिर और मुलक राज आनंद ने भारत में क्या किया 1936 इस्वी में परगती सिल लेखाक संके स्थापना कर दी परगती सिल मतलब परगती वाद ही इसको परगती सिल भी बोला गया और परगती वाद भी कहा गया तो वही लेखाक संके क्या कर दिया अस्थापना कर द चपन इसवी तक का इतिहास है क्या का जा रहा है कि एक सहीतिक आनॉलन के रूप में प्रगतिवाद का इतिहास है उसको अगर हम एक सहीतिक आनॉलन के रूप में देखे तो उसको कब तकatraar رहा है फिर जिसके पर्मुक कवी है केदानात अगरवाल नागा अरजुन राम विलास सर्मा रांगई रागव सी मंगल सी सुमन चित्र लोचन आदी ये सारे कवी जो है वो पर्मुक कवी रहे हैं प्रगतिवाद के किन्तु व्यापक अर्थ में प्रगतिवाद ना तो स्थिर मतवा है लेकिन क्या है कि प्रगतिवाद जो है वो इस्थिर रहने वाला यूग नहीं है रचनाए इसमें जो रचनाई भी लिखी जा रहे थी वो इस्थिर रहने वाले नहीं थी बलकि नियंतरन बलकि लगत्तार वो विकासिल साहित धारा है विकास होने वाला जिसमें ने ने त जिस आले शुरू हो गये थे हवारे प्रगतिवाद यूगवे फिर है प्रगतिवाद के विकास में अपना योगदान देने वाले परवती कवियों में केदाना सी धुमिल कुमार विमल अरून कमल राजे जोसी आधी के नाम उन लेखनी है प्रगतिवाद के अगर विकास प् वारे में लोग ज्यादा बाते फिलाएं, लोग इसमें ज्यादा योगदान दिये, तो जो परमुक कुछ कवी थे, वो थे परवती, और केडानाची, धुमिल कुमार, वीमल अरोन, कमल राजेस, जोसी आदी के नाम उन लेखनियां, और भी होंगे पर ये सारे परमुक हैं, फिर है, प्रगतिवाद कावे का मुलाधार मार्क्षवादी दर्शन है, पर या मार्क्षवाद का साहित्यक रूपांतर मात्र नहीं है, प्रगतिवाद अंदोलन की पहचान जीवन और जगत के प्रती नए दृष्टी कोन में नहीं थे, या नया दृष्टी कोन था, वित इसके प्रति नए द्रिश्टी कौन उसके प्रति क्या नए द्रिश्टी कौन नया जर्य से नया द्रिश्टी हम जो देखे नया इसमें क्या बदलाव लाज सकते हैं नया आगे जो हम बढ़ सकते हैं वो नहीं थे या नया द्रिश्टी कौन था या नया नया सब कुछ देखन पुराने रूड़िवाद जीवन मुल्यों को त्याग मतलब जो पुराने हम रूड़िवाद जो कश्ट दायक जिन्दगी जी रहे थे जिसे कोई अगर नीचे काश्ट काया तो उसे उपर काश्ट रहे लोग और दवाते थे और जो हम गरीबी में ही जिन्दगी वैतित कर र महराजा है उनलों को जिन्दगी तो ठीकी चल रही थी पर जो आम जन्त थी उनकी जिन्दगी बहुत ही कश्ट नायक थी यह सारे जो पुराने जवाने के परंपरा संस्कृति लेके चल रहे थे मन में बठाय हुए कि नहीं मेरे यह पुरवश किये तो हमको भी वही करना है ये सारे चीजों को क्या हो रहा था प्रगतिवाद में त्याग करना सुरू कर रहे थे लोग इसका त्याग करने के बारे में सोच रहे थे जान रहे थे फिर अध्यात्मिक वा रहसियात्मक अवधानों के स्थान पर लोग अधारित अवधानों को मानना मतलब जो पहले का जो अधियात्मिक लोग थे रहिस जो रहिस को जो पहले बताया जाता था जिसे कि अन्ध भी स्वास अप ले लिजी एक तरह से जो लोग चलते थे कि पहले का लोग ये ऐसे करने से ऐसे होता था वो उसी बात पे जो गीसे पिटे बातों पे ही लोग अपना मायनेतर को मान के चल रहे थे वो सारे चीज़ को हटा के लोग अधारित अवधानों को मानना मतलब लोगों के दुवारा जो जादा दी जाए कि ये चीज़ सही है ये चीज़ मुझे करना चाहिए वो उस चीजों को जादा आदमी मानने लगे फिर हर तरह के सोशन और दमन का विरोध फिरसे हर तरह का सोशन और दमन का विरोध होने लगा प्रगत्ति वात में जीसे कि किसी भी महलाई को उठा के ले जाता था जिसमें घुंगट परता भी आ गया था लोग मोच फपा के और दो लोग चलने लगी थी ताकि उस पे कोई बुरी नजना डाल पाएं रासले लाएं होती थी फिर गरीबू लोग को कुछ जैसे सोशन किया जाता था जितने तरह कभी जो सोशन थे कूररता थे जो खराब चीजों थे उन चीजों का क्या हुआ दमन का विरोध हुआ उन चीजों को खतम करने का विरोध किया गया जैसे कि सती प्रता भी था अगर पती मर गया तो आपको पती के साथ भी लेडिस को मर जाना ये सारे चीज़ का क्या हुआ कि विरोध किया गया फिर है धर्म लिंग नसल भासा छेतर पर आगरित गैर बराबरी का विरोध म्तलब कि जो धर्म अलिंग जो धर्म धर्म में जो होती थी कि अगर मुऀशलीम हिंदु ये समय जो लड़ाईया वगेरा भेड किये जाते थी और अगर इस्तरी है पूरूस है तो शितरी है तो घर में रहेगी पूरूस है तो बाहर काम करेगा भर का नहीं कर सकता यह सारे जो मायनिया था थी और जो भासा आपको यही भासा का पर्योग करना आप कोई और भासा नहीं बोल सकते है फिर छेतर का भी आप अच्छे छेतर में रहते तो आपको value मिलेगा आप खराब छेतर में रहते तो कम value मिलेगा यह सारे चीजों को क्या हुआ कि इसकी लोग विरूद करने लगे और बराबरी किंपग करने लगे कि हम एक समान है सारे लोग नीचे जात के चाहिए उपर जात चाहिए धर्म जैसे भी है पर हम सब इनसान एक ही है वो चीज के यहां पान्यता होने लगी फिर है स्वतरंत्रता सामनता तथा लोकतंतर में विश्वास जाया गया है कि हम लोगतंतर हैं अगर हम किसी का किसी को मुख्य मतुरी या समाज का भी मुख्या बनाना चाहते म camera जैसे की लोगों में जादा जिसके प्रति बंत्भेद हो कि जादा वोट देगे जिसको हम बनाना चाहीए वहीं बन सकता है कि अपने बबसे कोई भी रही तो आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा अगर थोड़ा बहुत चूक रहा गई होगी तो कमेंश रिक्षिर में बताईए ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो में वह चीज़ सुधार कर पाऊ और थोड़ा सा मेरा बहुत तवित खराब है सर्दी खासी है तो आव पेरा कमेंट किजिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक ले सभी को बबाए और बेस्ट अप लगग